What's up guys, welcome back to our channel और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं what if season two episode number eight के बारे में। इससे पहले के सभी सीजन्स एंड एपिसोड्स हम डिटेल में कवर कर चुके हैं। अगर आपने उन्हें अभी तक नहीं देखा है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर चेकआउट कर सकते हैं और साथ ही प्लेलिस्ट भी बन चुकी है, जाइए और एंजॉय करिए। So now without wasting awesome time any more let's start explanation of episode number 8। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग वहां से होती है जहां पे एपिसोड नंबर 5 की एंडिंग हुई थी, यानी कि जब captain carter किसी और यूनिवर्स में गिर गई थी एंड हमने देखा था कि स्कारलेट विच और निक फ्यूरी captain carter के सामने खड़े हुए थे और यहाँ पे वॉचर भी नहीं जानता था कि captain carter आकर किस यूनिवर्स में चली गई हैं। वेल, जिस यूनिवर्स में captain carter पहुंची है वहां पे टाइम पीरियड चल रहा है 1602। यहाँ की रानी है हेला, यानी कि हेला इस पूरे के पूरे किंगडम को रूल करती है। उसके दो भाई हैं loki और थॉर एंड ये तीनों मिलजुल के रहते हैं। वेल, यहाँ पे एक ड्रामा चल रहा है एंड loki यहाँ पे एक ड्रामा दिखा रहा होता है। तभी ऊपर से एक स्पेस होल खुलता है और लोगों को अपने अंदर खींचने लगता है। loki उसके बिल्कुल नीचे खड़ा था, इसीलिए loki तो आराम से जा ही रहा था, लेकिन तभी यहाँ पे निक फ्यूरी captain carter से कहता है loki को बचाने के लिए, तो captain carter यहाँ पे loki को बचा लेती है। बट तभी वो होल हेला को खींचने लग जाता है एंड captain carter कोशिश करने के बावजूद भी हेला को नहीं बचा पाती एंड हेला अंदर खींचती चली जाती है। अब हेला यहाँ पे थी नहीं तो यहाँ पे निकल के आता है हैप्पी होगन एंड इस यूनिवर्स में वो है कमांडर और वो थॉर को यहाँ का राजा घोषित कर देता है, यानी कि नया राजा। पर थॉर यहाँ पे captain carter से काफी ज्यादा गुस्सा होता है। वो कहता है कि स्कारलेट विच ने यहाँ पे तुम्हें बुलाया था हमारी हेल्प करने के लिए, लेकिन तुम तो हमें बचा ही नहीं पाई, इसीलिए वो उसे कैद करना चाह रहा होता है। लेकिन captain carter उसके सारे के सारे सिपाहियों को मार पीट के यहाँ से निकल जाती है। उसके सिपाही भी captain carter का पीछा कर रहे होते हैं। इसके बाद वो बिल्डिंगों के ऊपर से बचती हुई भाग रही होती है एंड फाइनली हमें वॉचर समझाता है स्टोरी। जैसा कि हमें पता है कि एपिसोड नंबर 5 के एंडिंग में हमने देखा था कि वॉचर को तो कुछ भी पता नहीं है, बट फाइनली शायद वॉचर ने इस यूनिवर्स के बारे में पता कर लिया। वॉचर में बताता है कि ये एक ऐसा यूनिवर्स है जो कि डिस्ट्रॉय होने वाला है और वो बताता है कि ऐसे कई यूनिवर्स हैं जो कि आमतौर पर डिस्ट्रॉय होते रहते हैं एंड ये यूनिवर्स भी उन्हीं में से एक है। अब हुआ ऐसा कि ये यूनिवर्स डिस्ट्रॉय होने वाला था, इसीलिए स्कारलेट विच को एक काम दिया गया कि वो किसी ऐसे को बुलाए जो कि उनकी यूनिवर्स को बचाने में उनकी हेल्प करे। और स्कारलेट विच ने जब ट्राई किया तो चंगुल में फंस गई captain carter, इसीलिए captain carter यहाँ पे आ गई। और अब इनको लगा था कि captain carter ही वो है जो उनकी यूनिवर्स को बचाएगी, बट जैसा हमने देखा कि वो तो रानी को ही नहीं बचा पाई, इसीलिए वो बचती हुई भाग रही है एंड सभी लोग उसके पीछे भाग रहे हैं। अब जैसे ही वॉचर ये बात बोलता है तो पैगी कार्टर उससे कहते हैं कि मैं तुम्हें सुन सकती हूँ। तो वॉचर कहता है कि क्या सच में? यहाँ पे पैगी कार्टर उसे बताती है कि नहीं, हमेशा तो नहीं, लेकिन कभी कभार मैं तुम्हें सुन सकती हूँ। अब यहाँ पे वॉचर उसे सारी की सारी स्थिति बताता है और कहता है कि अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें तुम्हारे वर्ल्ड में छोड़ सकता हूँ, वैसे भी ये यूनिवर्स डिस्ट्रॉय होने वाला है। पैगी कार्टर बोलती है कि नहीं, मैं यहाँ से नहीं जाने वाली, मैं समझ चुकी हूँ कि यहाँ पे क्या हो रहा है। यहाँ पे सिक्सटीन सेंचुरी और ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी आपस में इंटरसेक्ट हो चुकी है, तो इस वजह से ये सेंचुरी डिस्ट्रॉय होने वाली है, तो उसी तरीका ढूंढना पड़ेगा इसे फिक्स करने का। यहाँ पे वॉचर उसे समझाता है कि ऐसे लाखों यूनिवर्स हैं जो कि तबाह होते रहते हैं एंड तुम हर यूनिवर्स को ऐसे नहीं बचा सकती। तो वो कहती है कि देखो, ये चीज मेरे आंखों के सामने हो रही है एंड इस चीज को मैं अधूरा नहीं छोड़ सकती। यानी कि उसने पूरा का पूरा मन बना लिया है कि वो वापस नहीं जाने वाली, बल्कि वो इसी चीज को फिगर आउट करने वाली है। इसके बाद हम देखते हैं महल का सीन। यहाँ पे थॉर के साथ स्कारलेट विच, हैप्पी हॉगन्स और निक फ्यूरी भी होते हैं एंड वो इसी बारे में बात कर रहे होते हैं कि इस तरीके से तो हमारा पूरा का पूरा यूनिवर्स तबाह हो जाएगा, हमें जल्दी कुछ करना पड़ेगा। स्कारलेट विच यहाँ पे रिवील करके बताती है कि एक्चुअली ये हो रहा है किसी बंदे की वजह से जो कि टाइमलाइंस में खो चुका है और मैं उसे ढूंढने की काफी ट्राई कर रही हूँ, बट अफसोस की बात है कि मुझे वो अभी तक नहीं मिला एंड मैं जानती हूँ कि captain carter हमारी इस चीज में हेल्प कर सकती है। उस बंदे की वजह से हमारी टाइमलाइन तबाह होने वाली है, अगर वो जल्दी नहीं मिला तो हमें कोई नहीं बचा सकता। मैंने उनकी ये बातें captain carter ने भी सुन ली क्योंकि वो बाहर से उन पर पहरा दे रही थी। तो इसके बाद वो जाती है टोनी स्टार्क के पास, because as we all know कोई भी यूनिवर्स हो टोनी स्टार्क तो जीनियस ही निकलेगा। नहीं यार, ऐसा कोई ना कोई यूनिवर्स तो होगा जिसमें टोनी स्टार्क बेवकूफ निकलेगा, बट फिलहाल के लिए इस यूनिवर्स में टोनी स्टार्क जीनियस है। यहाँ पे captain carter उसे सारी की सारी सिचुएशन समझाती है और टोनी स्टार्क उसकी हेल्प करने के लिए भी राजी हो जाता है। टोनी स्टार्क कहता है कि मेरे पास एक ऐसी मशीन है जिससे कि हम उस बंदे को ढूंढ सकते हैं, लेकिन ये करना काइंड ऑफ इम्पॉसिबल है क्योंकि इस मशीन को स्टार्ट करने के लिए बहुत ही ज्यादा एनर्जी की जरूरत पड़ेगी एंड वो एनर्जी फिलहाल के लिए तो इनके पास है नहीं। अब captain carter को रियलाइज होता है कि थॉर के पास एक सेप्टर है जिसके ऊपर लगा हुआ है इन्फिनिटी स्टोन। तो उसका प्लान ये है कि वो थॉर का सेप्टर चुराएगी और उस पर लगे इन्फिनिटी स्टोन की मदद से इस मशीन को चालू करेगी एंड फाइनली उस बंदे को ढूंढ कर खत्म कर देगी, जिससे कि सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा। ऑन the other hand हम देखते हैं loki को जो कि कहीं पे जा रहा होता है और तभी उस पर अटैक कर देते हैं स्टीव, स्कॉट और बकी। वेल यहाँ पे रॉजर्स का नाम है रॉजर्स वुड और हाँ ये रेफरेंस है रॉबिन हुड का। तब यहाँ पे आ जाती है पैगी कार्टर और स्टीव उसे कहता है कि तुम यहाँ पे क्या कर रही हो, तुम तो मर चुकी थी ना। तो captain carter बोलती है कि नहीं, मैं किसी और यूनिवर्स की पैगी कार्टर हूँ एंड मैं अभी जिंदा हूँ। अब ये सुन के स्टीव के चेहरे पे तो डेफिनेटली चमक आ जाती है, पर तभी हम loki को देखते हैं जो कि छुप के यहाँ से निकल जाता है। अब स्टीव और कार्टर साथ में बैठकर बात कर रहे होते हैं और यहाँ पे कार्टर स्टीव को सारी की सारी सिचुएशन एक्सप्लेन करती है। वो उसे सारे हालात बता देती है जो कुछ भी चल रहा है और बताते हैं कि हमें थॉर का सेप्टर चोरी करना पड़ेगा। कोई बंदा है जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी से यहाँ पे आ चुका है एंड उसकी वजह से ये पूरा का पूरा यूनिवर्स तबाह होने वाला है। तभी हम देखते हैं कि थॉर के लोग captain carter को ढूंढ लेते हैं एंड वो उस पर अटैक कर देते हैं। यहाँ पे स्कॉट, बगी, स्टीव भी उसकी हेल्प करते हैं, बट वो लोग उन पे भारी पड़ रहे होते हैं। तो यहाँ पे captain carter स्टीव से कहती है कि तुम्हें यहाँ से निकल जाना चाहिए, मैं जाकर सरेंडर कर देती हूँ, because अगर हम चारों के चारों पकड़े गए तो डेफिनेटली कुछ भी नहीं होने वाला। लेकिन जैसा कि तुम्हें पता है कि वो लोग मुझे ढूंढने के लिए आए हैं, तो मैं जाके सीधा सीधा सरेंडर कर देती हूँ, इससे तुम तीनों को भी अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी थॉर का सेक्टर चुराने की। तो वो तीनों उसके बाद मान जाते हैं और उसे उसी के हाल पे छोड़ के यहाँ से निकल जाते हैं। अब captain carter कर देती है सरेंडर। वो लोग captain carter को ले जाकर एक सेल के अंदर बंद कर देते हैं, पर जैसे ही वो लोग यहाँ से जाते हैं तो captain carter सेल को तोड़ के यहाँ से निकल जाती है और वहीं पर वो एक रूम में देखती है जहाँ पर ब्रूस बैनर बंद होता है। फिर कुछ सोल्जर्स की नजर उस पर पड़ जाती है एंड वो उसे शूट करने लग जाते हैं, लेकिन पैगी कार्टर जानबूझकर उनको ब्रूस के रूम के पास ले जाती है और गोलियों की आवाज सुनकर ब्रूस बैनर को आ जाता है गुस्सा और वो बन जाता है हल्क। इसके बाद वो तोड़ फोड़ मचाता हुआ बाहर भागता है और पैगी कार्टर भी मौके का फ़ायदा उठाकर उसके कंधे पर लटक जाती है। रास्ते में ही वो उसे सब कुछ एक्सप्लेन कर देती है और ब्रूस बैनर को भी अपनी टीम में कर लेती है। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि ब्रूस वापस अपने पहले वाले रूप में आ चुका होता है, यानी कि अब वो हल्क नहीं बना हुआ होता, बल्कि वो ब्रूस बैनर बना हुआ होता है। और पैगी कार्टर भी यहाँ पे होती है एंड वो पहुँचे हुए होते हैं टोनी स्टार्क के पास। यहाँ पे टोनी स्टार्क उन दोनों को अपनी मशीन दिखाता है और कहता है कि इसी मशीन को हमें एक्टिवेट करना है। यही वो मशीन है जो कि हमें पहुंचाएगी उसी बंदे के पास, जो कि टाइम लाइन्स के अंदर खो गया है। इसके बाद स्टीव की पूरी टीम भी रेडी हो जाती है एंड वो लोग भेस बदल के चले जाते हैं थॉर के महल में। महल के अंदर जाते ही वो सभी लोगों के साथ घुल मिल जाते हैं एंड तभी ऊपर से खुल जाता है वही स्पेस होल। फिर ये लोग अपना प्लान स्टार्ट करते हैं एंड तभी यहाँ पे हल्क आ जाता है तबाही मचाता हुआ और हल्क के साथ साथ सभी लोग यहाँ पे काम पे लग जाते हैं। steve rodgers के साथ फाइट कर रहा होता है हैप्पी होगन्स, जो कि फाइट करते करते उसी मॉन्स्टर में कन्वर्ट हो जाता है, जो कि हमने एपिसोड नंबर थ्री में देखा था कि कैसे हल्क का ब्लड लेने के बाद हैप्पी होगन्स हो गया था। On the other hand Peggy Carter और थॉर की भी फाइट स्टार्ट होती है और यहाँ पे थॉर पैगी कार्टर को नुकसान पहुँचाने वाला था, बट तभी स्कारलेट विच उसे रोक लेती है। स्कारलेट विच कहती है कि पैगी कार्टर, मुझे तुम्हें पूरा भरोसा है, तुम सेप्टर को अपने पास ले लो और जल्दी से हमें बचा लो। इसके बाद वो सेप्टर जाके देती है टोनी स्टार्क को एंड टोनी स्टार्क इसके अंदर से निकालता है इन्फिनिटी स्टोन। वो उसे मशीन के ऊपर लगाता है एंड पैगी कार्टर को कहता है अपना हाथ इसके अंदर डालो। वो जब उसके अंदर हाथ डालती है तो पैगी कार्टर के हाथ पे लग जाता है एक ग्लव। अब उसे इस ग्लव को एक्टिवेट करना होता है, बट तभी थॉर आ जाता है उस पर अटैक करने के लिए। बट थॉर के अटैक करने से पहले ही वो उसे एक्टिवेट कर देती है एंड यहाँ पे सभी के सामने वो बंदा आ जाता है जो कि टाइम लाइन्स के अंदर खो गया था एंड ये और कोई नहीं बल्कि steve rodgers होता है। पैगी कार्टर उससे पूछती है कि आखिर तुम इस सिचुएशन में कैसे फंसे, तो वो कहते हैं कि एक्चुअली मैं ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी से आया हूँ एंड वहाँ पे थैनोस नाम के एक प्राणी ने अटैक कर दिया था और उसके पास था इन्फिनिटी गॉन्टलेट जिसके ऊपर लगे हुए थे इन्फिनिटी स्टोन्स, और जब मैं उस पर अटैक कर रहा था तो मेरी शील्ड उसके किसी स्टोन को टच हो गई एंड इसी वजह से मैं यहाँ पे फंस गया। अब यहाँ पे थॉर सब कुछ समझ जाता है एंड पैगी कार्टर से कहता है कि फाइनली वो बंदा हमारे सामने है, जिस काम के लिए तुम आई थी अब वो पूरा करो। बट पैगी कार्टर ऐसा नहीं कर सकती because as we all know Steve को नुकसान नहीं पहुँचा सकती। बट इतनी देर में स्टीव उसकी गॉन्टलेट का बटन दबा देता है एंड कहता है कि हमें अगर ये सब कुछ एंड करना है तो ये चीज करनी पड़ेगी। इसके बाद वो चला जाता है वापस अपनी टाइमलाइन में और captain carter ने फाइनली इस यूनिवर्स को डिस्ट्रॉय होने से बचा लिया। इसके बाद captain carter एक जगह पे शांति से बैठी होती है और तभी उसे मिलने के लिए आ जाता है सुप्रीम स्ट्रेंज। पैगी कार्टर उसे देखकर हाय बोलती है एंड यहाँ पे सुप्रीम स्ट्रेंज उससे कहता है कि मुझे तुमसे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात करनी है और तभी यहाँ पे स्क्रीन पे लिखा आ जाता है टू बी कंटिन्यू, यानी कि एपिसोड आगे कंटिन्यू होने वाला है। मतलब एपिसोड नंबर नाइन में इस एपिसोड की स्टोरी आगे कंटिन्यू होगी। तो गाइस फाइनली what if season two खत्म होने वाला है, बस इसका एक एपिसोड बाकी रह गया है। आप लोग उसके लिए कितना एक्साइटेड है comment सेक्शन में जरूर बताएँ। And if you enjoyed this one then make sure to hit the like button and press the subscribe button if you new in the channel. Share it as much as you can and if you have any query just comment down and let us know. So we'll see you in the next one. Till then, peace up.